खोजो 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 खोजो।
रात में जब बहुत अंधेरा होता है तो कभी-कभी प्रकाश की ज़रूरत पड़ती है और कभी-कभी कुछ प्रकाश बहुत देर कर देते हैं। तो हमारी इस कविता संध्या में काफ़ी देर हुई और उसके लिए मुझे अपना समय बचाना पड़ेगा कि मैं कम से कम बोलूं और आप कवियों को ज़्यादा से ज़्यादा सुनें। तो अर्थ culture fest और Rekhta Foundation के तत्वाधान यानी सहयोग से आयोजित इस कविता संध्या में आप सभी का स्वागत है। फरवरी की ये जाती हुई शामें इससे बेहतर क्या बीतेंगी कि इस शाम आप कविता सुन रहे हैं और कविता के सानिध्य में हैं। आज हम कविता के सानिध्य में हैं और कल यहाँ से कुछ दूरी पर पुस्तकों का सानिध्य आप लोगों को प्राप्त होगा। एक लंबा समय आप पुस्तक मेले में गुजारेंगे और ये तमाम कवि आपको वहाँ भी नजर आएंगे। जब अनुभव बहुत सघन होकर कागज़ पर उतरने लगते हैं और उन नवरस की ओर ले जाते हैं जिनका आस्वादन करना ही कविता होता है, तब इस तरह की शामें आती हैं और उस शामों में आते हैं इस तरह के कवि जिनमें हमारे साथ है साहित्य अकादमी पुरस्कार से पुरस्कृत प्रोफेसर Anamika, हमारे साथ हैं वरिष्ठ कवि Dinesh Kuswaha, हाल ही में जिनके तुमड़ी के शब्दों को साहित्य अकादमी से नवाजा गया Badri Narayan, यात्राओं में जिनको लेखन का आनंद आता है, हमारे साथ में है लेखक Manav Kaul. और आज के इस कविता संध्या की अध्यक्षता कर रहे हैं वरिष्ठ कवि Ashtabuja Shukla. और मेरा नाम है अंजुम शर्मा। तो बहुत ज़्यादा मैं आपका समय नहीं लूँगा क्योंकि बहुत ज़्यादा देर वैसे ही हो रही है। मैं सबसे पहले एक ऐसे लेखक को बुलाना चाहूँगा जो कहते हैं कि अब जो जैसा दिखता है मैं उसे वैसा ही देखता हूँ, जो नहीं दिखता वो मेरे लिए है ही नहीं। जो कहते हैं कि तुम्हारी दहलीज पर खड़े होकर कितनी ही बार मैंने कसम खाई, नहीं मैं भीतर नहीं आऊँगा, और कुछ ही देर में मैं तुम्हारे साथ तुम्हारे बगल में पाया जाता हूँ। जो कहते हैं कि जूता जब काटता है तो ज़िंदगी काटना मुश्किल हो जाता है, जूता जब काटना बंद कर देता है तो वक्त काटना मुश्किल हो जाता है। Manav Kaul कविता से अपने लेखन की शुरुआत करने वाले लेखक हैं जिनकी तमाम कविताएं कर्ता ने कर्म से में दर्ज हैं, जो अपने बहुत सारे बिखरे हुए को संभाल कर रखते हैं और उसे बार बार मिलने को उत्सुक रहते हैं। तालियों से स्वागत कीजिए Manav Kaul का और उनसे पूछिए कि बहुत दूर कितना दूर होता है।
नमस्कार, आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है? मुझे लगता है कि ये कविताओं का प्यार है कि आप लोग इतनी देर तक टिके हुए हैं <laughs> वरना रात तो बहुत हो गई है। मैं अपनी कविताएं शुरू करता हूँ। <clears throat> पहली कविता है बादल। जब खाना खाने के बाद तुम थाली में अपनी उंगलियों से चित्र बनाती हो तो पता नहीं क्यों मैं उस वक्त बादलों के बारे में सोचता हूँ। उस समय एक चुप्पी रहती है, अजीब सी लंबी, बहुत लंबी चुप्पी। शायद तुम्हें पता नहीं कि तुम अपनी उंगलियों से थाली में क्या बना रही हो, पर मैं उन बादलों को देख रहा हूं जिन्हें कभी तुम घना कर देती हो तो कभी एक भी बादल तुम्हारी थाली में नहीं होता। फिर तुम एक गहरी सांस भीतर लेती हो और उसे छोड़ देती हो। चुप ही रहूं या कुछ कह दूं, जैसे विचारों के बहुत से हाथी और खरगोश बादलों में बनते बिगड़ते रहते हैं। तभी अचानक तुम बादलों को अकेला छोड़कर थाली के किनारों को जोर जोर से रगड़ने लगती हो, जैसे जो बादल अभी अभी तुमने बनाए थे वो बस बरसने ही वाले हैं। तभी एक बूंद थाली में आकर गिरती है और सारे के सारे बादल भीग जाते हैं। दूसरी कविता है जिया जा चुका। जितना भी गुजर चुका है वो सपना ही है। जिया है का विश्वास कम है, फिर भी जिए जा चुके के पिंजरे में कैद हूं। और अब जो जीना है उसे जिए जा चुके के पिंजरे से हाथ बाहर निकालकर छूने की कोशिश करता हूं। जिया जा चुका जीने नहीं देता है। मैं बैठा रहता हूं क्योंकि खड़े होने का डर है। डर है कि कहीं मेरे खड़े होने से कोई जिया जा चुका पिंजरे से बाहर ना गिर जाए, क्योंकि बाहर तो अभी जीना है। जिया जा चुका बाहर के जीने में कहीं खो ना जाए। Thank you. अगली कविता है पतंग। छोटे छोटे नामालूम कितने सारे संबंधों के सिरे गिनता बैठा था, जो कुछ छूट गए हैं और जो कुछ छूटने को हैं। जो संबंध छूट गए हैं वो कहानी बन गए हैं, जिन्हें कहते सुनते हमारा वक्त गुजर जाता है। और जो संबंध छूटने को हैं वो अभी इस वक्त वैसे हैं जैसे आपकी पतंग कटने के बाद कोई बच्चा आपके मांझे को कहीं और पकड़ लेता है।
वो उस छोर पे खड़ा होकर इंतजार करता है, संबंध को ना तोड़ता है ना छोड़ता ही है। आप यहां अपने पतंग कटने के दुख को भूलकर अपने मांझे को बचाने में लग जाते हैं। दोनों के संबंध का तनाव मांझे पर देखा जा सकता है। पतंगबाजों के अनुसार जो संबंध को पहले खींच के तोड़ेगा उसके पास सबसे कम मांझा आएगा। धैर्य, परीक्षा धैर्य की होती है, क्योंकि बात कहानी में नायक होने की है। अगर उसने संबंध पहले तोड़ा तो कहानी आपकी है और नायक भी आप ही हैं। पर अगर आपका धैर्य टूट गया तो पूरी जिंदगी कहानी में आपकी भूमिका खलनायक की होगी। टीस, सब कुछ हो रहा है। हर शाम एक टीस का उठना सब कुछ होने में शामिल रहता है। किस्म किस्म की कहानियां आंखों के सामने चलती रहती हैं। कुछ पढ़ता हूं, कुछ गढ़ता रहता हूं। दिन में आसमान देखता हूं, जो तारा रात में देखते हुए छोड़ा था उसे दिन में ढूंढता हूं। सपने दिन के तारों जैसे हैं, जो दिखते नहीं हैं, ढूंढने पड़ते हैं। रात में सपने नहीं आते, सपनों की शक्ल का एक आदमी आता है। ये बचा हुआ आदमी है जो दिन के सब कुछ होने में सरकता रहता है और शाम की टीस के साथ अंदर आता है। ये दिन की कहानी में शामिल नहीं होता, इसकी अपनी अलग कहानी है जिसे जीना बाकी है। एक प्रेम कविता सुना देता हूं, और उस कविता का नाम है चोरी से। बहुत पहले, अब तो मुझे याद नहीं कब, मैंने अपने हाथ पर लिख दिया था प्रेम। क्यों क्यों का पता नहीं, पर शायद मेरे भीतर पड़े सूखे कुएं के लिए बाल्टी खरीदने की आशा जैसा था, सो मैंने इसे अपने हाथ पे लिख दिया प्रेम। आशा यह कि इसे किसी को दे दूंगा, जबरदस्ती नहीं, चोरी से। किसी की जेब में डाल दूंगा या किसी की किताब में रख दूंगा या रख के भूल गया जैसा किसी के पास छोड़ दूंगा। अब इससे क्या होगा ठीक ठीक पता नहीं, पर शायद मेरा ये प्रेम जब उस किसी के साथ रहते रहते बड़ा हो जाएगा तब मैं बाल्टी खरीदकर अपने सूखे कुएं के पास जाऊंगा और वहां मुझे पानी पड़ा मिलेगा। पर ऐसा हुआ नहीं। प्रेम मैं चोरी से किसी को दे नहीं पाया, वो मेरे हाथों में ही गुदा रहा। फिर इसके काफी समय बाद, अब मुझे ठीक ठीक याद नहीं कब, मुझे तुम मिली और मैंने अपने हाथ पे लिखे इस शब्द प्रेम को वाक्य में बदल दिया, मैं तुमसे प्रेम करता हूं। और इसे लिए तुम्हारे साथ घूमता रहा, सोचा इसे तुम्हें दे दूंगा, नहीं नहीं जबरदस्ती नहीं, चोरी से तुम्हारे बालों में फंसा दूंगा या तुम्हारी गर्दन से लुढ़कती हुई पसीने की बूंद के साथ बहा दूंगा या अपने किस्से कहानियां कहते हुए इसे बीच में डाल दूंगा। फिर जब ये वाक्य तुम्हारे साथ रहते रहते बड़ा हो जाएगा तब मैं अपने कुएं के पानी में बाल्टी समेत छलांग लगा जाऊंगा।
पर यूं हुआ नहीं। ये वाक्य मैं चोरी से तुम्हें दे नहीं पाया, ये मेरी हथेली में ही गुजारा। पर अभी कुछ समय पहले, अभी ठीक ठीक याद नहीं कब, ये वाक्य अचानक कविता बन गया। प्रेम, मैं तुमसे प्रेम करता हूं, और उसकी कविता। भीतर कुआं वैसे ही सूखा पड़ा था, बाल्टी खरीदने की आशा अभी तक आशा ही थी, और ये कविता। मैं इसे कई दिनों से अपने साथ लिए घूम रहा हूं। अब सोचता हूं कम से कम इसे ही तुम्हें सुना दूं। नहीं नहीं नहीं, जबरदस्ती नहीं, चोरी से भी नहीं, बस तुम्हारी इच्छा से। शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया मानव। तो Manav Kaul थे आप सबके बीच में, प्रेम के साथ उन्होंने समापन किया। मैं यहाँ बता दूं, ये कविताओं की शाम उन कविताओं की शामों की तरह नहीं है जहाँ जो शामें चुटकुलों में बदल जाया करती हैं। आज के मंच की अपनी एक गरिमा है और उसकी साहित्यिक आभा आपको धीरे धीरे महसूस होने लगेगी, जिसकी शुरुआत अभी Manav Kaul ने की। चूँकि उन्होंने प्रेम पर ख़त्म किया, तो मैं जिस कवि को आमंत्रित कर रहा हूँ उनका एक बहुत भरोसा प्रेम में है और वो कहती हैं कि इस दुनिया को केवल बदलेगा तो प्रेम बदलेगा। साहित्य अकादमी के इतिहास में अकादमी सम्मान पाने वाली पहली कवयित्री, मैं महिला कवि की बात कर रहा हूँ, वो पहली हैं जिनको इस सम्मान से सम्मानित किया गया, जिनकी कविताओं और बोलियों में स्त्रियों का समय बोलता है और वो बहुत मध्यम सुर में बोलता है, लेकिन जो घाव करता है वो बहुत तीव्र होता है। अंग्रेजी की प्रोफेसर हैं, लेकिन हिंदी उनकी धमनियों में बहती है। उनकी कविता की पंक्तियां हैं कि जो बातें मुझको चुभ जाती हैं मैं उनकी सुई बना लेती हूँ, चुभी हुई बातों की ही सुई से मैंने टाँके हैं फूल सभी धरती पर। दुनिया में प्रेम के लिए मन मांझने की ज़रूरत पर जोर देने वाली प्रोफेसर Anamika को मैं आवाज़ देना चाहता हूँ, जिनका एक स्टेटमेंट हाल ही में बहुत चर्चित हुआ जब उन्होंने कहा कि इस दुनिया में स्त्रियों को पुरुष जैसा होने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि पुरुषों को स्त्री जैसा होने की ज़रूरत है। तालियों के साथ स्वागत कीजिए प्रोफेसर Anamika.
आप लोगों को इधर प्रणाम, आप लोगों को उधर प्रणाम। जो पहली कविता मैं सुनाने जा रही हूँ उसका शीर्षक है दरवाज़ा। मैं एक दरवाज़ा थी, मुझे जितना पीटा गया मैं उतना खुलती गई। अंदर आए आने वाले तो देखा चल रहा है एक बृहद चक्र।
चक्की रुकती है तो चरखा चलता है, चरखा रुकता है तो चलती है कैंची सुई। गरज यह कि चलता ही रहता है अनवरत कुछ कुछ, और अंत में सब पर चल जाती है झाड़ू। तारे बुहारती हुई बुहारती हुई पहाड़, वृक्ष, पत्थर, सृष्टि के सब टूटे बिखरे कतरे जो एक टोकरी में जमा करती जाती है मन की दुछत्ती पर। दूसरी कविता का शीर्षक है नमक। नमक दुख है धरती का और उसका स्वाद भी। धरती का तीन भाग नमकीन पानी है और आदमी का दिल नमक का पहाड़। कमज़ोर है दिल नमक का, कितनी जल्दी पसीज जाता है, गड़ जाता है शर्म से जब फेंकी जाती हैं थालियाँ दाल में नमक कम या ज़रा तेज़ होने पर। वो जो खड़े हैं ना सरकारी दफ्तर, शाही नमकदान हैं, बड़ी नफासत से छिड़क देते हैं हरदम हमारे जले पर नमक। जिनके चेहरे पर नमक है, पूछिए उन औरतों से कितना भारी पड़ता है उनको उनके चेहरे का नमक। जिन्हें नमक की कीमत करनी होती है अदा, उन नमक हलालों से रंज रखता है महासागर। दुनिया में होने न दी उन्होंने क्रांतियाँ, रहम खा गए दुश्मनों पर। गांधी जी जानते थे नमक की कीमत और अमरूदों वाली मुनिया भी। दुनिया में कुछ और रहे न रहे, रहेगा नमक। ईश्वर के आंसू और आदमी का पसीना, यही वो नमक है कि जिससे थिराई रहेगी ये दुनिया। तीसरी कविता है स्त्रियां। पढ़ा गया हमको जैसे पढ़ा जाता है कागज़, बच्चों की फटी कॉपियों का चना जोर गरम के लिफाफे बनाने के पहले। सुना गया हमको यूं ही उड़ते मन से जैसे सुने जाते हैं गाने सस्ते कैसेटों पर ठसाठस ठुसी हुई बस में। देखा गया हमको जैसे कि देखा गया हमको जैसे कि कुफ्त हो उन्हीं देखी जाती है कलाई घड़ी अलस सुबह अलार्म बजने के बाद। भोगा गया हमको बहुत दूर के रिश्तेदारों के दुख की तरह। एक दिन हमने कहा हम भी इंसान हैं, हमें कायदे से पढ़ो एक एक अक्षर, जैसे पढ़ा होगा नौकरी के बाद, बीए के बाद नौकरी का पहला विज्ञापन। देखो तो ऐसे जैसे कि ठिठुरते हुए देखी जाती है बहुत दूर जलती हुई आग। सुनो हमें अनहद की तरह और समझो जैसे समझी जाती है नई नई सीखी हुई भाषा। इतना सुनना था कि अधर में लटकती हुई एक अदृश्य टहनी से टिड्डियाँ उड़ी और रंगीन अफवाहें चीखती हुई ची ची, दुष्चरित्र महिलाएं, दुष्चरित्र महिलाएं, किन्हीं सरपरस्तों के दम पर फूली फैली अगर धत्त जंगली लताएं, खाती पीती सुख से ऊबी और बेकार में बेचैन आवारा महिलाओं का ही शगल है ये कहानियाँ और कविताएं। फिर ये इन्होंने थोड़े ही लिखी हैं। कनखियाँ, इशारे, फिर कनखी, बाकी कहानी बस कनखी है। हे परम पिताओ, परम पुरुषों, बख्शो बख्शो अब हमें बख्शो। अंतिम कविता है अनुवाद। लोग दूर जा रहे हैं, हर कोई हर किसी से दूर। लोग दूर जा रहे हैं और बढ़ रहा है मेरे आसपास का स्पेस। इस स्पेस का अनुवाद विस्तार नहीं, अंतरिक्ष करूंगी मैं, क्योंकि इसमें मैंने उड़न तश्तरी छोड़ रखी है। समय का धन्यवाद कि मेरी घड़ी बंद है। धन्यवाद खिड़की का कि ऐन उसके सीखचों के पीछे गर्भवती है चिड़िया। जो भी जहां है सबका धन्यवाद कि इस समय मुझ में सब हैं, सब में मैं हूँ थोड़ी थोड़ी। भाएं भाएं बजाता है हारमोनियम मेरा खाली घर। इस खाली समय में बहुत काम है।
अभी मुझे घर की उतरनों का अनुवाद करना होगा जल की भाषा में, फिर जूठी प्लेटों का किसी श्वेत पुष्प की पंखुड़ियों में अनुवाद करूंगी मैं। फिर थोड़ी देर खड़ी सोचूंगी कि एक झाग भरे सिंक का क्या मैं कभी कर सकूंगी किसी राग में अनुवाद। दरअसल इस पूरे घर का किसी दूसरी भाषा में अनुवाद चाहती हूँ मैं, पर वह भाषा मुझे मिलेगी कहाँ सिवा उस भाषा के जो मेरे बच्चे बोलते हैं। इसमें ही हो जाएगी शाम, और इस शाम का अनुवाद इतना ही करूँगी कि उठूँगी, खोल दूँगी पर्दे, अंतिम उजास की छिटकी हुई किरचियाँ पल भर में भर देंगी सारा का सारा स्पेस, और फिर उसका अनुवाद अंतरिक्ष नहीं विस्तार करूँगी मैं, खालिस विस्तार।
तालियां आपकी थोड़ी कम हैं। Anamika जी को चूंकि जाना है, कुछ बहुत देर हो चुकी है और घर में कुछ इमरजेंसी है, तो उन्होंने कहा था कि आप मुझसे थोड़ा पहले पढ़वा लीजिएगा, इसलिए मैंने उनको पहले आवाज़ दी, जबकि उनसे पहले मैं वरीयता क्रम में चल रहा था। जो सबसे छोटे हैं वो सबसे पहले आए, उनके बाद वो आए जो उनसे बड़े हैं, और सबसे वरिष्ठ जो हैं वो इस मंच की अध्यक्षता कर रहे हैं। तो उस क्रम को जब मैंने तोड़ा तो अब मैं वापस उसी क्रम पर आ रहा हूँ और आवाज़ दे रहा हूँ एक ऐसे लेखक को जिनका संबंध साहित्य से भी है और सामाजिक इतिहास से भी, जो बिहार में पैदा हुए और हाल ही में साहित्य अकादमी पुरस्कारों की जब घोषणा हुई तो उन्हें वो पुरस्कार देने का ऐलान किया गया। उनकी पुस्तक है तुमड़ी के शब्द, जिनकी कविताओं में वो ऐसे कवि हैं जो अपनी कविताओं में वो बचाने की जद्दोजहद करते हैं जो हमारी नज़रों से छूट जाया करता है। मनुष्य से ज़्यादा मनुष्य के साथ चलने वाली चीज़ों को वो बचाने की बात करते हैं। मसलन जो आदमी को आदमी बनाता है, जैसे भरोसा, सपने, खेल, घर, कौतुक, इच्छाएं, प्रेम गीत या प्रेम पत्र। और वो कविता में जब कहते हैं कि प्रेत आएगा किताब से निकाल के ले जाएगा प्रेम पत्र, गिद्ध उसे पहाड़ पर नोच नोच खाएगा। और एक पंक्ति है कि सांप आएगा तो डसेगा प्रेम पत्र, झींगुर आएंगे तो चाटेंगे प्रेम पत्र, कीड़े प्रेम पत्र ही काटेंगे। तो प्रेम पत्र और प्रेम गीत और इच्छाएं, घर, कौतुक, इन तमाम चीज़ों को अपनी कविताओं में शामिल करने वाले कवि Badri Narayan.
Thank you. मैं कुछ कविताएं पढ़ूंगा। मेरी पहली कविता का शीर्षक है माँ का गीत। अगर तू सूर्य होता तो दिन भर आसमान में जलता रहता। अगर तू चांद होता तो पूर्णिमा से एकम तक तुझे रोज रोज कसाई के कत्ते से कटना पड़ता। अगर तू तारा होता मेरे लाल तो मुझसे कितना दूर होता। अच्छा हुआ तू Badri Narayan हुआ। दूसरी कविता है न जाने क्या हुआ। न जाने क्या हुआ कल एक राजा नींद में चिल्ला उठा। न जाने क्या हुआ कल एक राजा नींद में चिल्ला उठा, मंत्रियों मुझे लोक गाथाओं में जगह चाहिए। चिंतित हुए सारे मंत्री अधिकारी हैरान, जिसके पास पुलिस है, असंख्य किले हैं, जिसके पास जल दुर्ग थल दुर्ग 64 किले हैं, उस राजा को क्या जरूरत पड़ी लोक गाथाओं में जगह के लिए। हुआ गहन विचार, शब्द सत्ता स्मृतियां मिथक गाथा पुराण पुरखे पुरोहित ओम मोम ब्रह्म ज्ञान सबको आमंत्रित किया गया। सब सुने, सब सोच में पड़ गए, इस राजा के लिए लोक गाथाओं में कैसे जगह बनाई जाए। चलो यह राज किसी मदारी से जाना जाए। न जाने कहां से पकड़ एक बाजीगर बुलाया गया, उसे सारी स्थितियों से अवगत कराया गया। सब सुन हंसा मदारी, यह लो, हा हा हा। राजा को भी अब लोक गाथाओं में जगह चाहिए। जगह भी वहां जहां लोक गाथाओं में नायक बैठते हैं। अचानक वह हुआ गंभीर, फिर पूछा, कवियों से बात की? नहीं। लेखकों से बात की? नहीं। गांवों में जिनकी आंखों में डूबता है सूरज, उन बूढ़ी औरतों से बात की? नहीं। तो मूर्खों, राजा के लिए किस तरह और कैसे जगह बनाओगे लोक गाथाओं में? इसके लिए गलियों, पेड़ों, चिड़ियों से बात करनी होगी, हवा को समझाना होगा, पानी को मनाना होगा, बीजों को कहीं ले जाकर धीमे से बुझाना होगा, कायाकल्प करना होगा। इतने पर भी नहीं होगा। सबसे बड़ी बात है कि राजा को मरना होगा। तीसरी कविता है, ये एक कविता है।
ठीक। तीसरी कविता है बेगमपुरा एक्सप्रेस। एक ट्रेन चलती है पंजाब में, पंजाब से हर साल एक रविदास मेला लगता है बनारस में, तो एक ट्रेन चलती है जालंधर से बनारस तक जिसका नाम है बेगमपुरा एक्सप्रेस। और बेगमपुरा आप जानते हैं रविदास की का नगरी है, रविदास ने जिसको कल्पित किया है। तो ये कविता उसी पर है, अमरपुरा बेगमपुरा एक्सप्रेस। अमरपुर से बेगमपुरा तक चलती है एक ट्रेन, बेगमपुरा एक्सप्रेस। सुबह 5:10 पर बिल्कुल ब्रह्मवेला में। टिकट काउंटर पर बैठा है क्लर्क टिकट लेकर, कहते हैं कि पैसे से मिल जाता है सब कुछ, पर लोग हाथ में लिए खड़े हैं पैसे, रुपए व एटीएम कार्ड। टिकट बाबू फिर भी उन्हें टिकट नहीं देता, टिकट बाबू फिर भी उन्हें टिकट नहीं देता। कतली, खूनी, बलात्कारी, बेईमान, चालू, फ्रॉड, हिंसक, झूठ, बवाली, सुल्तान, साहेब, मालिक, इन सबको नहीं मिलेगी टिकट, इन सबको नहीं मिलेगी टिकट। दम्भी कवि, सत्ता के बौद्धिक सब खड़े रह जाएंगे और नहीं मिलेगा उन्हें इस ट्रेन का टिकट। टिकट बाबू अगर बेचना भी चाहेगा तो उसके हाथ बेकार हो जाएंगे। टिकट बाबू अगर बेचना भी चाहेगा तो उसके हाथ बेकार हो जाएंगे। जो ढाई आखर जानता होगा वही बेचेगा टिकट, जो ढाई आखर जानता होगा वही पाएगा टिकट। लहरों से आए तारों को, कोमल मन सुकुमारों को, सराय के मालिकों को तो नहीं, पर सराय में रुकने वालों को मिल जाएगी टिकट, सराय में रुकने वालों को मिल जाएगी टिकट। टिकट बाबू सोना ले लो, चांदी ले लो, मुहरे और मोती ले लो, पर मुझे दे दो टिकट। मैंने कई दशकों से कोई यात्रा नहीं की है, मैं जाना चाहता हूँ बेगमपुरा, मैं जाना चाहता हूँ बेगमपुरा। ट्रेन खुलने लगी है, हरे पंछी पेड़ से उड़ने लगे हैं, ट्रेन में घाना बैठे हैं, पीपा बैठे हैं, बैठे हैं सेना नाई। ट्रेन खुलने लगी है, ट्रेन खुलने लगी है। एक कविता है कुर्ता और लड़की। कुर्ता और लड़की कविता का शीर्षक है। एक कुर्ता था, एक लड़की।
एक कुर्ता था, एक लड़की, लड़की को वह कुर्ता बहुत पसंद था। जब भी वह उसे मेरे देह पर देखती मुग्ध हो जाती। धीरे धीरे वह कुर्ता पुराना होता गया, उसके धागे घिसते गए, रंग उड़ता गया। धीरे धीरे वह लड़की उस कुर्ते से उदासीन होती गई। धीरे धीरे वह लड़की उस कुर्ते से उदासीन होती गई। उसे देखती और आंखें झुका लेती। मैं उस कुर्ते को ले कोरी के पास गया। कोरी कोरी, इस कुर्ते के धागों को फिर से नया कर दो। उसने कहा, यह मेरे बस में नहीं। फिर रंगरेज के पास गया। रंगरेज रंगरेज, इस कुर्ते को फिर से रंग दो। उसने कहा, यह मेरे बस में नहीं। उसी वक्त करवा चौथ के लिए आकाश पर आए चांद ने कहा, यह काम न दुनिया कर सकती है न देवता। यह काम न दुनिया कर सकती है न देवता। इसे नया सिर्फ वह लड़की ही कर सकती है जो इस पर पहली बार मुग्ध हुई थी। उसे नया वह लड़की ही कर सकती है जो इस पर पहली बार मुग्ध हुई थी। अब मैं अपनी अंतिम कविता सुनाता हूँ। वो मैंने एकदम नई कविता लिखी है और मैं आपको शेयर करता हूँ ये कविता। कविता का शीर्षक है, बिना शीर्षक की कविता है। <laughs> एक लोढ़ा है एक सिलवट, पर दोनों कूचते हैं। एक लोढ़ा है एक सिलवट, पर दोनों कूचते हैं। दोनों ही पाट पीसते हैं, बस इतना ही अंतर है, एक ऊपर है एक नीचे। दोनों ही पाट पीसते हैं, बस इतना ही अंतर है, एक ऊपर है एक नीचे। एक अगल है एक बगल, पर दोनों काटते हैं। एक अगल है एक बगल, पर दोनों काटते हैं। फर्क बस इतना है कि एक बाएं है एक दाएं, पर दोनों चूरते हैं। फर्क बस इतना है कि एक बाएं है एक दाएं, पर दोनों चूरते हैं। एक बाहर है एक भीतर, दोनों चुभते हैं। एक बाहर है एक भीतर, दोनों चुभते हैं। कूचे जाते पीसे जाते, कटते चूरते, चुभन में रहते, हंसते भी हंसते हैं हम, हंसते भी हंसते हैं हम। धन्यवाद।
बहुत शुक्रिया बद्री सर इस कविता के लिए। और अगले कवि को बुलाऊं उससे पहले मैं एक कविता सुना देना चाहता हूं यहाँ पर, और मैंने मंच से इजाज़त मैं ले रहा हूँ उस कविता के लिए। उस कविता का नाम है बायां कांधा तुम और चश्मे का फ्रेम।
चूँकि संचालन कर रहा हूँ तो ये छोटी सी गुस्ताखी यहाँ पर मैं कर रहा हूँ। बायां कांधा तुम और चश्मे का फ्रेम इस कविता का शीर्षक है। समय हमारे पास दरअसल है और इससे पहले मैं Dinesh Kuswaha जी को आवाज़ दूं, जिनको अपनी कविताएं याद रहती हैं और उनकी कविता के पढ़ने का अंदाज़ जब आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि कविता ऐसे भी पढ़ी जाती है और ये कविताएं बहुत लोगों को भी याद रहती हैं। उससे पहले ये कविता, चूँकि बहुत सारे युवा यहाँ बैठे हैं और मुझे मंच से पीछे से कहा गया कि कोई युवाओं के लिए कोई प्रेम कविता पढ़ दीजिए, तो मैं एक कविता पढ़ रहा हूँ, बायां कांधा तुम और चश्मे का फ्रेम। याद है सर्दियों की सुबह जब धुंध से आंख मिलाकर तुमसे मिलने आया करता था मैं, और तुम उनींदी आंखों से मेट्रो की सीढ़ी पर बाट जोहा करती थी मेरी। अपने ठंडे हाथ तुम्हारी हथेलियों में रखकर दोहराता था केदारनाथ सिंह की कविता कि उसका हाथ अपने हाथ में लेते हुए मैंने सोचा दुनिया को हाथ की तरह गर्म और सुंदर होना चाहिए। तुम लजाकर झटक देती थी मेरा हाथ और मेरे चश्मे के दोनों लेंस पर कन्नी उंगली से लिख देती थी अपने नाम के दो अक्षर। तुम्हें शिकायत रहती थी कि मेरे चश्मे का फ्रेम छोटा है बहुत, कि उसके लेंस पर नहीं आता हम दोनों का नाम, और इतना कहकर किसी पौधे की तरह झुक जाता था तुम्हारा सिर मेरे बाएं कांधे पर। एक रोज जब टूट गई थी मेरी कोल्हापुरी, तब उतार दी थी तुमने भी अपनी चप्पल और उड़ने लगी थी मेरे साथ हरी धूप पर। उस रोज आखिरी बार घास इतनी अधिक सब्ज हुई थी और तुम इतनी अधिक गुलाबी। उस रोज आखिरी बार दिल्ली में इंद्रधनुष अपनी पूरी रंगत में निकला था और आखिरी बार मैंने बादलों पर घोड़े दौड़ाए थे। तुम्हारे यादों की नदी में मैं रोज डूबता हूं और रोज तलाशता हूं किनारा। मेरे चश्मे का फ्रेम, तुम्हारी यादों की नदी में मैं रोज डूबता हूं और रोज तलाशता हूं किनारा। मेरे चश्मे का फ्रेम अब कुछ बड़ा हो गया है, लेकिन तुम्हारी उंगलियां इतनी दूर कि मेरी दूर की नज़रों को भी वो नज़र नहीं आती। कोल्हापुरी अब टूटती नहीं है और धुंध के साथ चलना सीख लिया है मैंने। बस हाथ ठंडे रहते हैं और बायां कांधा बहुत दुखता है सर्दियों में। बहुत शुक्रिया। अब मैं आवाज़ दे रहा हूँ एक ऐसे कवि को जिनका संबंध देवरिया से भी है, जिनका संबंध बनारस से भी है। घुमक्कड़ी उन्हें पसंद है, राहुल सांकृत्यायन पर उन्होंने शोध किया है। वसुधा एक प्रतिष्ठित हिंदी की पत्रिका है, साहित्यिक पत्रिका, उसके सहायक संपादक रहे हैं, जिनकी कविताएं पाठकों की ज़बान पर रहती हैं। पाठ करने का जो हुनर है, पाठ करने का तरीका है, वो बहुत अनूठा है।
जो इतिहास के अभागों की बात करते हुए कहते हैं कि वे अभागे कहीं नहीं हैं इतिहास में जिनके पसीने से जोड़ी गई भव्य प्राचीरों की एक एक ईंट पर अभी भी हैं मिस्र के पिरामिड, चीन की दीवार और ताजमहल। Dinesh Kuswaha एक ऐसे कवि जिन्होंने स्मिता पाटिल, रेखा, हेलेन, मीना कुमारी से लेकर डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी के खाने तक पर कविताएं लिखी हैं। उनका काव्य संसार बहुत वैविध्य है और उसी में से आज वो कुछ कविताएं आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। और मेरी दरख्वास्त उनसे ये भी है कि वो एक कविता जो मेरी बहुत पसंदीदा है और जितने लोग उन्हें जानते हैं उनकी बहुत पसंदीदा है, पिता की चिता जलाते हुए, उसका ज़रूर पाठ करें। सर स्वागत।
शुक्रिया अंजुम। सम्मानित कवि मित्रों और सामने बैठे श्रोताओं, पहले एक बहुत छोटी सी कविता जो अभी बनने के क्रम में है, चार पंक्तियों की। कील। ईमानदार आदमी, ईमानदार आदमी आजकल कुर्सी से निकली कील की तरह है। ईमानदार आदमी आजकल कुर्सी से निकली कील की तरह है। कोई भी ठोक देता है उसे, कोई भी ठोक देता है उसे अपनी सुविधा के अनुसार, और बहुत हुआ तो निकाल कर फेंक देता है। मैं एक कविता जो मुझे ध्यान में नहीं था, मेरा ख्याल है 90 में हंस में छपी थी, लेकिन Badri Narayan ने लड़की और कुर्ता कविता पढ़ के उसकी याद दिला दी, तो मैं वो कविता पढ़ रहा हूँ और वो कविताएं भी पढ़ूंगा जिसे अंजुम ने कहा है। लड़की और सोना, ये थोड़ा समाजशास्त्र और बाजार की भी कविता है और श्लेष की भी कविता है। सोना यहाँ लड़की की सुंदरता और उसकी निद्रा और कंचन स्वर्ण के रूप में प्रयुक्त है। तो मैं आपको पढ़ता हूँ कविता। लड़की हेम कंचन कनक लता होती है। लड़की हेम कंचन कनक लता होती है, लड़की होता सोना होता है, लड़की हेम कंचन कनक लता होती है, लड़की की कहानी सोना होती है, लड़की की जवानी सोना होती है। सोना होता है लड़की का सुहाग, जिस पर टिकी होती है उसकी पहचान, जैसे थूनी पर छान। और इस तरह लड़की सोने के पक्ष में खड़ी कर दी जाती है। एक दिन सोना उसके नाक, कान, दिल में समा जाता है कि लड़की चाहती है सोने जैसा पति, सोने जैसा बेटा, बस नहीं चाहती बेटी। इस तरह सोना उसे ही उसके खिलाफ खड़ा कर देता है। लड़की हंसती है तो सोना झरता है, लड़की बोलती है तो सोना बजता है, लड़की चलती है तो सोना ढलता है। यानी उसका हंसना, बोलना, चलना सब सोना होता है। इस तरह समूची लड़की सोने में बदल दी जाती है। लड़की पहले भी चाहती थी सोने का मृगछाला, सीता परम रुचिर मृग देखा, अंग अंग सुमनोहर रेखा, सत्य संध प्रभु बध कर ये ही, आनहु चर्म कहती वैदेही। लड़की पहले भी चाहती थी सोने का मृगछाला, लड़की आज भी चाहती है सोने का बाला। लुटेरे लड़की का सोना लूटते हैं और गढ़ते हैं सोने की लंका। और सोने और सुंदरता की ट्रेजेडी ये है कि कोई उस पर विश्वास नहीं करता कि ये शुद्ध है। अच्छी सूरत भी क्या बुरी शय है, अच्छी सूरत भी क्या बुरी शय है, जिसने डाली नज़र बुरी डाली। तो आगे की पंक्तियां हैं जहां कविता खत्म होती है कि हजार हाथों की अग्नि परीक्षा और काली कसौटियों की रगड़ सहकर भी सोने के गुमान में इतराती है लड़की।
लड़की सोना छुपाने में हर घड़ी रहती है परेशान और कभी निश्चिंत नहीं हो पाती, यहाँ तक कि सोने में भी सोने पर धरे रहती है हाथ। गोरी हो या गहना, बहुत दिन नहीं टिक पाता है सोने का पानी। एक दिन दिखने लगते हैं चांदी के तार। गोरी हो या गहना, बहुत दिन नहीं टिक पाता है सोने का पानी। एक दिन दिखने लगते हैं चांदी के तार, तब भी सोने के जाल से नहीं निकल पाती है लड़की, नहीं निकल पाती है लड़की। एक प्रेम कविता, ओ मैं छोटी छोटी कविता, क्योंकि समय के, एक कविता का शीर्षक है प्रेम कविता, सुनाने जा रहा हूँ, इसी काया में मोक्ष। बहुत दिनों से, बहुत दिनों से मैं किसी ऐसे आदमी से मिलना चाहता हूँ जिसे देखते ही लगे इसी से तो मिलना था पिछले कई जन्मों से। एक ऐसा आदमी जिसे पाकर यह देह रोज ही जन्मे, रोज ही मरे, झरे हर सिंगार की तरह, जिसे पाकर मन फूल कर कुप्पा हो जाए। बहुत दिनों से मैं किसी ऐसे आदमी से मिलना चाहता हूं जिसे देखते ही लगे अगर सारी दुनिया अपनी आंखों नहीं देखी तो भी यह जन्म व्यर्थ नहीं गया। बहुत दिनों से मैं किसी को अपना कलेजा निकाल कर दे देना चाहता हूं। मुद्दतों से मेरे भीतर भर गया है अपार मर्म, मैं चाहता हूं कोई मेरे पास भूखे शिशु की तरह आए, कोई मथ डाले मेरे भीतर का समुद्र और निकाल ले सारे रतन। बहुत दिनों से मैं किसी ऐसे आदमी से मिलना चाहता हूं जिसे देखते ही भक्क से बर जाए आंखों में लौ और लगे कि दिया लेकर खोजने पर ही मिलेगा धरती पर ऐसा मनुष्य।
बहुत दिनों से मैं जानना चाहता हूँ कैसा होता है मन की सुंदरता का मानसरोवर। छूना चाहता हूँ तन की सुंदरता का शिखर। चाहता हूँ मिले कोई ऐसा जिससे मन हजार बहानों से मिलना चाहे। बहुत दिनों से मैं किसी ऐसे आदमी से मिलना चाहता हूँ जिसे देखते ही लगे सारे पाप मिट गए, कट गए सारे बंधन, कि मोक्ष मिल गया इसी काया में, कि मोक्ष मिल गया इसी काया में। <clears throat> पिता की चिता वाली सुना दें, पिता की चिता वाली। थोड़ा सा ये पानी का गिलास दे दीजिए। मित्रों, जो भारतीय काव्य शास्त्र है उसके अनुसार ये निषिद्ध विषय है जिस पर कविता नहीं लिखी जानी चाहिए, लेकिन अपने दुख को निकालने का कोई तरीका नहीं था और जब मैंने लिखा तो अपार लोगों के दुख शायद उससे मिल गए। जैसा कि अंजुम ने कहा, बहुत पसंद की गई ये कविता। फिर भी कविता का शीर्षक है पिता की चिता जलाते हुए। कुछ बातें अक्सर कहते थे पिता, कुछ बातें अक्सर कहते थे पिता, भादों की किसी विकट काली रात में जब 56 कोटि बरसते हों दैव, अपने निकट बहने वाली नदी को उसकी समग्र भयावहता में देखो और कल्पना करो कि यमुना को कैसे पार किया होगा वसुदेव ने एक नवजात बच्चे के साथ। तुम्हें लेकर जीवन की बैतरणी को कुछ इसी तरह पार किया है मैंने। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
अघाए हुए और रिरियाते आदमी की हंसी में फर्क करना सीखो। अघाए हुए और रिरियाते आदमी की हंसी में फर्क करना सीखो। अभागा आदमी का बच्चा जन्मते ही रोना शुरू करता है। जिंदगानी की कहानी वहीं शुरू हो जाती है। टूटी झोपड़ी, फटी धोती, डसी देह और कुचली आत्मा ने गरीब को एक अधम शरीर बना दिया। पंच तत्व तो क्षितिजल पावक गगन समीरा, पंच तत्व तो आज भी अमीरों की चाकरी में लगे हैं। इसलिए जनता को शास्त्र नहीं कविता से शिक्षित करो, साधुता को श्रम से जोड़ो, भिक्षा से मुक्त करो कि साधुता वहां बसती है जहां जूता गांठते हैं रैदास, चादर बुनते हैं कबीर। बतरस के तो रसिया थे पिता, कोई नहीं मिलता तो बैलों से ही बोलते बतियाते। उसी पिता को इधर कुछ दिनों से देखकर आश्चर्य होता था मुझे कि आदमी जीवन में कैसे रहता है इतना चुपचाप। विश्वास नहीं होता कि बप्पा सपना हो गए। उन्हें देखकर लगता था कभी कि गांव, जवार, खेत, खलिहान इसलिए जवान हैं कि पिता जवान हैं। कुएं का पानी सूख जाएगा पर पिता की जवानी खत्म नहीं होगी। लेकिन औचक चले गए पिता। गांव से सटकर बहती सरयू के किनारे कभी आग के फूल की तरह खिले थे पिता, और आज वहीं आग की नदी में नहा रहे थे। सबसे पहले पिता के जलते हुए दोनों पांव झूल गए, जैसे उतान लेटे पिता ने टांगे बटोर ली हों और कह रहे हों, अब नहीं चल पाऊंगा तुम्हारे साथ।
लपटों के बीच लाल अंगार हुए पिता और अस्त होते सूर्य का रंग एक जैसा दिख रहा था। बस नहीं दिख रही थी तो पिता की वे आंखें जिनके तनिक लाल होते ही हम भाई बहनों की कपकपी छूट जाती थी। 50 पार करते ही पिता की वही आंखें हर भावुक प्रसंग पर डबडबा जाती थी। पिता ने जीवन भर चलाया मन भर का हथौड़ा, लोहे को देते रहे तरह तरह की शक्ल, पर अब बीड़ी के जले ठूठे ही उनकी याद दिलाएंगे कि धौकनी सी थी उनकी छाती। थाली में रखा चुटकी भर नमक और एक हरी मिर्च थी उनकी आंखें। भुलाए नहीं भूलेंगे उनके जीवन के दुख, जलते रहेंगे मेरे भीतर दिए की लौ की तरह। भर भर आएगा मेरा मन जैसे अनायास नाभि में भरती है कपास। जब भी सूखेंगे मेरे होंठ पिता के पपड़ाए खेत याद आएंगे। मित्रों, बहुत ध्यान से सुना आपने। मैं आप सब सम्मानित कवि मित्रों का और आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। धन्यवाद।
हमारे पास केवल 10 मिनट हैं और इस कविता के बाद मुझे लगता है कुछ कहने की मुझे ज़रूरत ज़्यादा है नहीं। मैं बुलाना चाहूँगा आज के इस कविता संध्या की अध्यक्षता कर रहे हमारे अग्रज, हमारे वरिष्ठ कवि Ashtabuja Shukla जी को। उत्तर प्रदेश बस्ती से इनका संबंध है, अध्यापन करते रहे। लोक जीवन के सुख दुख और जीवन के जो सुख दुख हैं और लोक जीवन है, उनके बीच में इनकी कविताएं डोलती हैं। महत्वपूर्ण कवि हैं, अपने काव्य वैविध्य के लिए जाने जाते हैं। लोक संवेदना उनकी कविताओं में मिलती है। पद कुमुद, चैत के बादल, दुःस्वप्न भी आते हैं, ये तमाम कविता संग्रह उनके हैं, पद के लिए जाने जाते हैं। और उन्हीं की कविता से उनको आवाज़ देता हूँ कि कहीं जाने के लिए अगोर रहा हूँ साधन, साधन मिल जाए तो संभव है यहीं रुक जाऊँ। घृणा से भर गया है मन, कोई पापी मिल जाए तो संभव है उसे प्यार करने लगूं। आवाज़ देता हूं Ashtabuja Shukla जी को, आप ज़ोरदार तालियों के साथ उनका स्वागत कीजिए।
सबसे पहले मैं इस कविता सत्र के माध्यम से विश्व कविता के उत्कृष्ट अनुवादक, बहुत ही खांटी सज्जन लेखक गणेश शंकर विद्यार्थी पर बड़ा काम करने वाले श्री सुरेश सलिल जी को अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं हम, क्योंकि अभी कल ही वो कीर्तिशेष हुए हैं। मैं कुछ कविताएं आपको सुनाता हूं। कविता है जवान होते बेटों। जवान होते बेटों इतना झुकना, इतना कि समतल भी तुमको खुद से नीचा समझे। जवान होते बेटों इतना झुकना, इतना कि समतल भी खुद को तुमसे ऊंचा समझे, कि चींटी भी तुम्हारे पेट के नीचे से निकल जाए, कि चींटी भी तुम्हारे पेट के नीचे से निकल जाए, लेकिन झुकने का कटोरा लेकर मत खड़े होना किसी घाटी में, कि ऊपर से बरसने के लिए हंसती रहे कोई कृपा। इस उम्र में इच्छाएं कंचे की गोलियां होती हैं। इस उम्र में इच्छाएं कंचे की गोलियां होती हैं, कोई कंचा फूट जाए तो विलाप मत करना। इस उम्र में इच्छाएं कंचे की गोलियां होती हैं, कोई कंचा फूट जाए तो विलाप मत करना, और कोई आगे निकल जाए तो तालियां बजाते हुए चहकना कि फूल झरने लगे। किसी को भीख न दे पाना, किसी को भीख न दे पाना तो कोई बात नहीं, लेकिन कोई आगे, लेकिन किसी की तुमड़ी मत फोड़ना। किसी को कभी भीख न दे पाना तो कोई बात नहीं, लेकिन किसी की तुमड़ी मत फोड़ना। किसी परेशानी में पड़े हुए की तरह मत दिखाई देना। किसी परेशानी में पड़े हुए की तरह मत दिखाई देना, किसी परेशानी में से निकल कर आते हुए की तरह दिखाई देना। कोई लड़की तुमसे प्रेम करने को तैयार न हो, कोई लड़की तुमसे प्रेम करने को तैयार न हो, तो कोई लड़की तुमसे प्रेम करने के लिए तैयार हो सके, इसके लायक खुद को तैयार करना। जवान होते बेटों इस उम्र में संभव हो तो घंटे दो घंटे मोबाइल का स्विच ऑफ रखने की कोशिश करना। इस उम्र में संभव हो तो घंटे दो घंटे मोबाइल का स्विच ऑफ रखने का संयम बरतना। और इतनी चिकनी होती जा रही दुनिया में कुछ खुरदुरे बने रहने की कोशिश करना। और इतनी चिकनी होती जा रही दुनिया में कुछ खुरदरे बने रहने की कोशिश करना। जवान होते बेटों, जवानी में न बूढ़ा बन जाना शोभा देता है, न शिशु बन जाना। जवान होते बेटों, जवानी में न बूढ़ा बन जाना शोभा देता है, न शिशु बन जाना। यद्यपि बेटों, यह उपदेश देने का ही मौसम है और तुम्हारा फर्ज है कि कोई भी उपदेश न मानना। मित्रों, अगली कविता है। इस कविता का शीर्षक है गालियां और थूक। ओह क्या राजप्रासाद था साहब, ओह क्या राजप्रासाद था साहब, इतना भव्य कि कोई भूखा आदमी देखते देखते दो चार दिन और भूखा रह जाए। ओह क्या राजप्रासाद था साहब, इतना भव्य कि कोई भूखा आदमी देखते देखते दो चार दिन और भूखा रह जाए। उसके चारों ओर झाड़ियों, खाइयों और कुंजों और महकते फूलों की ऐसी मेखला थी साहब। उसके चारों ओर झाड़ियों, खाइयों, कुंजों और महकते फूलों की ऐसी मेखला थी साहब कि लाशों की दुर्गंध और नवजातों के कें कें की दूर दूर तक कोई आहट न मिले। क्या चमत्कार था साहब, क्या चमत्कार था साहब कि अंतःपुर में झरते आंसुओं के झरने, क्या चमत्कार था साहब कि अंतःपुर में झरते आंसुओं के झरने चौखट तक आते आते चमकीले संगमरमर में बदल जाते। क्या चमत्कार था साहब कि अंतःपुर में झरते आंसुओं के झरने चौखट तक आते आते चमकीले संगमरमर में बदल जाते। क्या सक्रियता थी साहब, क्या सक्रियता थी साहब कि कारिंदों के आगे 22वीं सदी के रोबोट हाथ जोड़कर खड़े हो जाएं। क्या सक्रियता थी साहब कि कारिंदों के आगे 22वीं सदी के रोबोट हाथ जोड़कर खड़े हो जाएं। क्या प्रताप था साहब, क्या प्रताप था साहब कि मूत उतरते उतरते परिंदों तक को करक पकड़ ले। क्या प्रताप था साहब कि मूत उतरते उतरते परिंदों तक को करक पकड़ ले। लेकिन क्या विडंबना थी साहब, लेकिन क्या विडंबना थी साहब कि ककरीली गलियों में गालियां और थूक और अभिशाप बेखौफ टहलते मिलते राजप्रासाद के चारों ओर। मित्रों, जो पन्ना खुल जा रहा है वही कविता सुना देता हूं। एक पद सुनाता हूं। पॉलीथीन अपना परिधान, पॉलीथीन अपना परिधान, त्वचा के ऊपर त्वचा चढ़ौना, धारे हूं श्रीमान। पॉलीथीन अपना परिधान, त्वचा के ऊपर त्वचा चढ़ौना, धारे हूं श्रीमान। रुई के घर में रहता हूं, रुई के घर में रहता हूं, लगी समी की थूनी, पटसन के खिड़की दरवाजे, रमी द्वार पर धूनी। बिछा पुआल, बिछा पुआल बाल के बंधन, सेमल का उपधान। बिछा पुआल बाल के बंधन, सेमल का उपधान, भूए की उज्ज्वल किरणों का फैला हुआ बितान। दीपाधार मोम का निर्मित, दीपाधार मोम का निर्मित, लाक्षा की लघु लुटिया, फूली हुई कास के बीचों बीच हमारी कुटिया।
ऐड़ कुचाल कुभाव कुबोली, ऐड़ कुचाल कुभाव कुबोली, मावस की हर रात, मड़रा रहे यहाँ घर फूकन आस पास दिन रात। दूर दूर तक कहीं जलाशय देता नहीं दिखाई, दूर दूर तक कहीं जलाशय देता नहीं दिखाई। गर्मी की ऋतु जेठ महीना लहक रही पछुआई। कितने दिन तक चल पाएगा अष्टभुजा यह ढाक, कितने दिन तक चल पाएगा अष्टभुजा यह ढाक। रख देगा कोई चिनगारी, बन जाओगे राख। मित्रों, अंतिम पद, और नहीं अब सहने वाली, और नहीं अब सहने वाली, हमसे जन्मा पुरुष वर्ग हमको ही देता गाली। और नहीं अब सहने वाली, हमसे जन्मा पुरुष वर्ग हमको ही देता गाली। हर नातों की मूल हम ही हैं, हर नातों की मूल हम ही हैं, हम ही कोठे वाली। हम चौके में, हम बिस्तर में, हम पत्तल हम थाली। अंतःपुर से झुग्गी तक बन करके नदी बही हम, अंतःपुर से झुग्गी तक बन करके नदी बही हम। जोरन जहां खोच भर पाई, जम कर बनी दही हम। सूर्य न देखी घाम न जानी, गाली लात सही हम। सूर्य न देखी घाम न जानी, गाली लात सही हम। हमसे जो कुछ कहा पुरुष ने, अब तक वही कही हम। हम माया, हम माया तो वे मायावी, हम माया तो वे मायावी, कौन दूध का धोया। उनका अपना बचा हुआ सब हमने सब कुछ खोया। मंच उन्हें नेपथ्य हमें, यह नाटक नहीं चलेगा। मंच उन्हें नेपथ्य हमें, यह नाटक नहीं चलेगा। इस अभिनय के मूक दर्शकों सबका दुर्ग जलेगा। पहले हटें विदूषक, इसमें से फिर बात करेंगे। पहले हटें विदूषक, इसमें से फिर बात करेंगे। अष्टभुजा तर्जनी दिखाने से अब नहीं डरेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
कविता अनुशासन से आती है। आपकी तालियां कम है, मुझे लगता है आपको और ज़ोरदार तालियां बजानी चाहिए। कविता अनुशासन से आती है और उस अनुशासन का पालन करते हुए जो हमें समय दिया गया था 1 घंटे का, उसके भीतर आज की कविता संध्या को हम यहीं विराम देते हैं। आप चाहते तो इससे बच सकते थे, लेकिन श्रीकांत वर्मा जैसे हवन कविता में लिखते हैं कि जो बचेगा वो कैसे रचेगा, तो आप नहीं बचे, आप यहाँ पर रुके रहे, यानी आप रचनाशीलता के समर्थक हैं, आप रचनाओं के प्रति प्रेम करते हैं, उन्हें प्रेम दिखाते हैं। तो आपके प्रेम का बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया अर्थ का कि उसने रेख्ता के साथ, रेख्ता और Hindwi के साथ, ये सहयोग के साथ ये कविता संध्या का आयोजन किया। मैं अपने तमाम कवियों का शुक्रिया अदा करता हूँ। Ashtabuja Shukla जी जो इसकी अध्यक्षता कर रहे थे, Anamika जी जो किन्हीं कारणों की वजह से मंच पर अभी नहीं है, Badri Narayan जी, Manav Kaul और साथ में Dinesh Kuswaha, इन तमाम लोगों का शुक्रिया। शुक्रिया आपका, शुक्रिया प्रोडक्शन टीम का जिन्होंने लाइव प्रसारित किया उनका, मंच के पीछे जितने लोग हैं उनका और आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Kojo, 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 Kojo.